हेलो स्टूडेंट्स, हम लोग प्रश्न थर्टीन ए पे हैं और क्वेश्चन नंबर है सिक्स। कह रहा है कोई तंबू एक बेलन के आकार का है जिस पर एक शंकु अध्यारोपित है। चलिए हम लोग फिगर बनाते हैं, इसका साथ साथ फिगर भी बनाते चलते हैं। हम लोग यहाँ पे एक बेलन ले लेते हैं, ठीक है, हम लोग एक बेलन ले लेते हैं, ये आपका बेलन हो जाएगा और इस बेलन के ऊपर एक शंकु जो है अध्यारोपित है। इस तरह से हम लोग यहाँ पे एक शंकु बना लेते हैं, ठीक है। इस प्रकार का कोई टेंट है, तंबू है, ठीक है। देखिए क्या कर रहा है, यदि बेलनाकार भाग की ऊंचाई और व्यास क्रमशः 2.1 मीटर और 4 मीटर है, यानी कि बेलनाकार भाग की ऊंचाई दिया है 2.1 मीटर, ठीक है, 2.1 मीटर इसकी ऊंचाई दी हुई है। बेलनाकार भाग की ऊंचाई कितनी है, 2.1 मीटर और व्यास कितना है, 4 मीटर। तो व्यास 4 मीटर है तो त्रिज्या 2 मीटर हो जाएगी, त्रिज्या आपकी 2 मीटर हो जाएगी, ठीक है। आगे क्या कह रहा है कि तथा शंकु की तिर्यक ऊंचाई 2.8 मीटर है, इसकी तिर्यक ऊंचाई दी हुई है 2.8 मीटर। तो आधार की त्रिज्या तो वही होगी 2 मीटर, क्योंकि जो इसी के ऊपर ना अर्ध अध्यारोपित है, यहाँ पे देख रहे हैं हम लोग बेलन के ऊपर ही शंकु अध्यारोपित है, तो इसकी जितनी त्रिज्या होगी उतनी ही इसकी भी त्रिज्या होगी, तो त्रिज्या 2 ही हम लोग मीटर लेंगे, ठीक है। इस तंबू को बनाने में प्रयुक्त कैनवास का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, ठीक है। और फिर कह रहा है साथ ही पाँच सौ रुपये प्रति वर्ग मीटर की दर से इसमें प्रयुक्त कैनवास की लागत ज्ञात कीजिए। तो हम लोग क्षेत्रफल निकाल लेंगे ना, तो गुना कर देंगे 500 से, तो हमारा काम हो जाएगा। क्या कह रहा है, ध्यान दीजिए कि तंबू के आधार को कैनवास से नहीं ढका जाता, यानी कि ये आधार से हमें कोई मतलब नहीं है, यानी कि हमें इसके भी वक्र पृष्ठीय और इसके भी वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल को जोड़ लेना होगा। हमें इसे नीचे तली में कुछ नहीं तंबू लगा है, बस ये चारों तरफ से लगा है और ये ऊपर ये लगा है, यानी कि दोनों का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ही हमें जोड़ना होगा। तो चलिए हम लोग लिखते हैं एक एक करके। यहाँ पे लिखते हैं पहले बेलन की त्रिज्या, बेलन की त्रिज्या क्या है, बेलन की त्रिज्या तो व्यास की आधी यानी कि चार बटा में दो मीटर, कट जाएगा दो मीटर, ठीक है। बेलन की ऊंचाई, बेलन की ऊंचाई, बेलन की ऊंचाई, बेलन की ऊंचाई कितनी दी हुई है, तो बेलन की ऊंचाई है आपके पास दो दशमलव एक मीटर, ठीक है। अच्छा, शंकु, शंकु के आधार की त्रिज्या या शंकु की त्रिज्या भी लिख सकते हैं, आधार की त्रिज्या कितनी दी हुई है त्रिज्या, तो त्रिज्या आपके पास वही हो जाएगा जो बेलन की त्रिज्या है, यानी कि दो मीटर। और इसकी तिर्यक ऊंचाई दी हुई है, शंकु की तिर्यक ऊंचाई दी हुई है, शंकु की तिर्यक ऊंचाई दी हुई है, तिर्यक ऊंचाई दी हुई है। तिर्यक ऊंचाई स्लेंट हाइट कितना दिया हुआ है, दो दशमलव आठ मीटर। तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे कि तंबू में तंबू में प्रयुक्त प्रयुक्त कैनवास का क्षेत्रफल, कैनवास का क्षेत्रफल किसके बराबर हो जाएगा, तो हो जाएगा आपके बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल और प्लस में आपके शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो चलिए दोनों का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल यहाँ जोड़ते हैं। तो बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल वही टू पाई आर एच हो जाएगा और शंकु के लिए आपका क्या हो जाएगा, पाई आर एल। दोनों के दोनों के त्रिज्याएं हम लोग जानते हैं, आर हम लोग देखे हैं, और इसकी ऊंचाई जो है बेलन की एच है और यहाँ इसकी तिर्यक ऊंचाई एल है। तो उसी के हिसाब से मैंने यहाँ फॉर्मूला लगा दिया। यहाँ पे पाई आर कॉमन कर सकते हैं, तो यहाँ पे टू एच और यहाँ पर आपका एल बच जाएगा। तो सभी मान तो दिए ही हैं, सीधे हम लोग यहाँ पर रख देंगे। तो चलिए पाई के जगह पर बाईस बट्टा सात और आर का मान, तो आर है आपके पास दो, ठीक है, और इंटू में टू एच है, तो दो गुना एच आपका कितना है, तो एच आपका दो दशमलव एक था, दो दशमलव एक मीटर था, और प्लस में एल, एल का मान कितना है, तो एल का मान है दो दशमलव आठ, यहाँ मीटर स्क्वायर। चलिए देखते हैं, बाईस बट्टा सात गुना में दो और गुना यहाँ पे देखिए कितना हो जाएगा, इसमें गुना करेंगे तो चार दशमलव दो और प्लस में दो दशमलव आठ मीटर स्क्वायर। तो यहाँ से देखिए क्या आ जाएगा, बाईस बटा में सात, बाईस बटा में सात और गुना दो गुना में इन दोनों को जोड़ेंगे तो आपका सात मीटर स्क्वायर, सात से सात कट जाएगा, यानी चौवालीस मीटर स्क्वायर आपका क्षेत्रफल निकल गया। तंबू में प्रयुक्त कैनवास का क्षेत्रफल क्या हो गया, चौवालीस मीटर स्क्वायर। अब हमें क्या निकालना है, आगे कह रहा है क्वेश्चन में कि पाँच सौ रुपये प्रति वर्ग मीटर की दर से प्रयुक्त कैनवास की लागत, हमें प्रयुक्त कैनवास की लागत निकालनी है। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा प्रयुक्त, प्रयुक्त कैनवास, कैनवास की लागत क्या करेंगे, तो पाँच सौ रुपये लग रहा है एक मीटर स्क्वायर का, और कितना मीटर स्क्वायर है, चौवालीस है, तो गुना कर देंगे, तो गुना कर दीजिए चौवालीस में आप गुना कर दो पाँच सौ से, तो कितना आ जाएगा आपका, बाईस हज़ार आ जाएगा। तो बाईस हज़ार रुपये खर्च होंगे इस टोटल टेंट को बनाने में कैनवास जो लगेगा उसका खर्च आएगा बाईस हज़ार रुपये। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सात। कह रहा आठ दशमलव दो पाँच मीटर की ऊंचाई का लंबवृत्तीय बेलन के आकार का एक टैंक है, ठीक है। देख रहे हैं यहाँ पर देखिए आठ दशमलव दो पाँच मीटर ऊंचाई के लंबवृत्तीय बेलन के आकार का एक टैंक है। इसके ऊपर क्या है, जिसके आधार पर, आधार का व्यास यहाँ पर दिया हुआ है तीस मीटर, आधार का व्यास तीस मीटर है, तो त्रिज्या आपकी कितनी हो जाएगी, पंद्रह मीटर हो जाएगी, है ना। तथा ऊंचाई पाँच दशमलव पाँच मीटर है, इसकी बेलन की ऊंचाई जो है यहाँ पे पाँच दशमलव पाँच मीटर है, यहाँ से यहाँ तक दिया है, ठीक है। आगे कह रहा है कि यह एक लंबवृत्ताकार शंकु से घिरा हुआ है, जैसे देख लीजिए, ठीक है, जिसका आधार समान है, इस बेलन के, लंबवृत्तीय बेलन के आधार के समान इसका भी आधार, यानी कि इसकी पंद्रह मीटर यहाँ त्रिज्या हो रही है तो इसकी भी त्रिज्या पंद्रह मीटर ही हो जाएगी, ठीक है। जिसकी पैंतालीस रुपये प्रति वर्ग मीटर की दर से लगने वाले कैनवास का खर्च ज्ञात कीजिए। अच्छा, इसको हम लोग क्या करना है, इस पे इसको बनाने में, इस टेंट को बनाने में कैनवास लग रहा है, टेंट है, टैंक नहीं है, टेंट है। टेंट को बनवाने में यहाँ पे क्या लग रहा है, कैनवास लग रहा है, तो कैनवास की खर्च लगा बतानी है। तो अभी जो पिछला क्वेश्चन बनाए थे वही सेम यहाँ भी क्वेश्चन है, ठीक है। हमें यहाँ पे क्या करना होगा, पहले इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना होगा, ठीक है। मैंने कैनवास का जो प्रयुक्त कैनवास है उसका क्षेत्रफल निकालना होगा, तो दोनों के वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल को जोड़ देंगे। तो चलिए पहले यहाँ पे लिख लेते हैं, यहाँ पर मैं लिखता हूँ, यहाँ पर बेलन की ऊंचाई, बेलन की ऊंचाई कितना दिया हुआ है आपके पास, पाँच दशमलव पाँच मीटर। अच्छा, बेलन की त्रिज्या, बेलन की त्रिज्या, तो त्रिज्या क्या होगी, तो व्यास की आधी हो जाएगी, यानी कि तीस और बटा में दो, यानी कट के आ जाएगा ये पंद्रह मीटर, पंद्रह मीटर। अब देखिए यहाँ पर हम लोग लिखते हैं शंकु के आधार की त्रिज्या, आधार की त्रिज्या, आधार की त्रिज्या, तो आधार की त्रिज्या दोनों की समान ही होगी, पंद्रह मीटर हो जाएगी। अच्छा, शंकु की ऊंचाई दी निकल सकती है यहाँ से, शंकु की ऊंचाई यहाँ पे हम लोग निकालेंगे पहले, तभी ना हम लोग तिर्यक ऊंचाई निकालेंगे। तो ऊंचाई को मैं दूसरा संकेत दे देता हूँ, कैपिटल एस से शुरू करता हूँ। तो शंकु की ऊंचाई होगी क्या, तो कुल ऊंचाई में से ये बेलन की ऊंचाई घटा देंगे, यानी कि आठ दशमलव दो पाँच मीटर में से आपको घटा देना होगा पाँच दशमलव पाँच मीटर। ये घटा देंगे तो नहीं हो जाएगा इसकी ऊंचाई। तो चलिए अब यहाँ पे घटा दो तो कितना आ जाएगा, शंकु की ऊंचाई जो आ जाएगी दो दशमलव सात पाँच मीटर हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए यहाँ पे हमें शंकु की तिर्यक ऊंचाई से मतलब है, शंकु की तिर्यक ऊंचाई निकालनी पड़ेगी, तिर्यक ऊंचाई, तभी ना हम लोग इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल निकाल पाएंगे। तो यहाँ पर मैं यहाँ पर क्या बात करता हूँ, शंकु की तिर्यक ऊंचाई के लिए एल, एल बराबर में रूट अंडर शंकु की ऊंचाई हम लोग एच दी है, कैपिटल एच, एच स्क्वायर और प्लस में इसकी त्रिज्या हमने आर दी है, तो हम लोग यहाँ से ये तिर्यक ऊंचाई निकाल पाएंगे। यानी हो जाएगा दो दशमलव सात पाँच का स्क्वायर और प्लस में त्रिज्या आपकी पंद्रह है तो पंद्रह का स्क्वायर। चलिए यहाँ पे स्क्वायर करके ऐड करके देखते हैं क्या आता है। तो कितना हो जाएगा, दो दशमलव क्या है सात पाँच है, तो दो दशमलव सात पाँच में आप गुना करेंगे दो बार, दो दशमलव सात पाँच में दो दशमलव सात पाँच से यानी स्क्वायर निकालेंगे तो आ जाएगा इसका seven point five six two five और पंद्रह का स्क्वायर जो होगा दो सौ पच्चीस हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए अब इनको जोड़ देते हैं। तो यहाँ दो सौ पच्चीस को जोड़िएगा इसमें तो कितना आ जाएगा जी, तो दो सौ पच्चीस जब हम जोड़ेंगे तो आपका हो जाएगा टू थर्टी टू, यही ना आ जाएगा दशमलव पाँच छः दो पाँच, यही ना आ जाएगा। चलिए अब इसका रूट निकालते हैं। तो यहाँ से तिर्यक ऊंचाई क्या आ जाएगी, ये किसका स्क्वायर होता है, तो ये पंद्रह दशमलव दो पाँच का स्क्वायर होता है। ठीक है, तो यहाँ पर इतना मीटर हो जाएगा तिर्यक ऊंचाई। अब हम लोग लिखेंगे यहाँ पर कि प्रयुक्त, प्रयुक्त, प्रयुक्त कैनवास का, कैनवास का क्षेत्रफल जो होगा, टेंट को बनाने में प्रयुक्त कैनवास का जो क्षेत्रफल हो जाएगा वह क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे लिखेंगे बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल और प्लस में शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल। ठीक है, चलिए देखते हैं। तो बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल टू पाई आर एच और शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है पाई आर एल। चलिए यहाँ से पाई आर कॉमन कर लेंगे तो टू एच प्लस में एल बच जाएगा। चलिए अब सभी मानों को यहाँ पर रखते हैं। ठीक है, तो पाई के जगह पर आपका बाईस बट्टा सात और आर आपका कितना है देख लीजिए, आर आपका था पंद्रह था ना, पंद्रह था आपका आर, पंद्रह, टू इंटू एच का मान, तो एच ये किसके लिए है, बेलन की ऊंचाई पाँच दशमलव पाँच थी, और प्लस में तिर्यक ऊंचाई यहाँ निकाले हैं पंद्रह दशमलव दो पाँच, चलिए मीटर स्क्वायर। तो यहाँ पे देखिए बाईस बट्टा सात गुना में पंद्रह और गुना में यहाँ पे देखिए इन दोनों में गुना होगा तो कितना आ जाएगा जी, ग्यारह आ जाएगा, ग्यारह आ जाएगा यहाँ से, ठीक है। चलिए और प्लस में पंद्रह दशमलव दो पाँच मीटर स्क्वायर। तो यहाँ पर बाईस बट्टा सात गुना में पंद्रह और गुना में ग्यारह में जोड़ देंगे आप कितना को, पंद्रह दशमलव दो पाँच को, तो हो जाएगा यहाँ पे छब्बीस दशमलव दो पाँच मीटर स्क्वायर, ठीक है। चलिए अब इसके बाद यहाँ पे हम लोग सॉल्व करते हैं। तो ये आपका सात से कट जाएगा, इससे अगर सात से काटेंगे ना तो तीन दशमलव सात पाँच बार में कट जाएगा। तो इन सबको गुना कर दीजिए तो गुना हो जाएगा तीन दशमलव सात पाँच में पंद्रह से, और फिर गुना कर देंगे आप कितना से, बाईस से, तो आपका आ जाएगा बारह सौ सैंतीस दशमलव पाँच मीटर स्क्वायर। ये आपका क्या हो गया, क्षेत्रफल हो गया प्रयुक्त कैनवास का। हमें क्या निकालना है, पैंतालीस रुपये प्रति वर्ग मीटर की दर से कैनवास का खर्च। तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे कैनवास का खर्च जो होगा, प्रयुक्त, प्रयुक्त कैनवास, कैनवास, प्रयुक्त कैनवास की लागत, कितना उसमें लागत लग रहा है ये हम लोग गुना कर देंगे कितना से, तो हम लोग बारह सौ सैंतीस दशमलव पाँच में गुना कर देंगे आपके कितना से, कितना पैंतालीस रुपये था ना जी, पैंतालीस से, तो पैंतालीस से गुना कर दोगे तो कितना आ जाएगा इस पे, पचपन हजार छः सौ सतासी रुपये पचास पैसा खर्च लगेगा, समझे ना, इतना आपका खर्च होगा, समझ गए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एट क्या कह रहा है कि लकड़ी का एक खिलौना रॉकेट एक शंकु के आकार का है, ठीक है। यहाँ देख लीजिए, यहाँ पे ये खिलौना जो देख रहा है रॉकेट एक शंकु का आकार का है, ये शंकु के आकार का है उसका रॉकेट, ठीक है, जो एक बेलन पर अध्यारोपित है, एक बेलन के ऊपर ये है, देख रहा है ना जी, जैसा कि आकृति में दिखाया गया है, देख रहे हैं ना, जैसा कि आकृति में दिखाया गया है। आगे क्वेश्चन में क्या रहा है कि संपूर्ण रॉकेट की ऊंचाई जो है 26 सेंटीमीटर है, यहाँ देख लीजिए 26 सेंटीमीटर है, जबकि शंक्वाकार भाग की ऊंचाई 6 सेंटीमीटर है। अच्छा, यानी कि यह वाला शंक्वाकार भाग की ऊंचाई 6 सेंटीमीटर है, ये आपकी 6 सेंटीमीटर दी हुई है। चलिए और क्या आगे कह रहा है कि जबकि शंक्वाकार भाग की ऊंचाई छः सेंटीमीटर है और शंक्वाकार के भाग के आधार का व्यास कितना है, पाँच सेंटीमीटर है। तो इसके आधार का व्यास पाँच सेंटीमीटर दिया हुआ है, तो यहाँ पर आपकी त्रिज्या कितनी हो जाएगी, तो त्रिज्या इसकी हो जाएगी दो दशमलव पाँच, दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर। ठीक है, अब देखिए आगे क्या कर रहा है। और बेलनाकार भाग के आधार का व्यास तीन सेंटीमीटर है। अच्छा, बेलनाकार भाग के आधार का व्यास तीन सेंटीमीटर है, तो व्यास तीन सेंटीमीटर है तो त्रिज्या एक दशमलव पाँच हो जाएगी, एक दशमलव पाँच सेंटीमीटर। चलिए आगे देखिए इसके बाद क्या कह रहा है। आगे क्या कह रहा है कि यदि शंक्वाकार भाग पर नारंगी रंग किया जाना है और बेलनाकार भाग पर पीला रंग किया जाना है, तो प्रत्येक रंग द्वारा रॉकेट का रंगे जाने वाले भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। यानी कि हम लोग बेलनाकार भाग को पीले रंग से रंगेंगे और शंक्वाकार भाग को नारंगी रंग से रंगेंगे, तो दोनों का अलग अलग हमें क्या करना होगा, यहाँ पर क्षेत्रफल ज्ञात करना होगा, जबकि पाई की जगह तीन दशमलव एक चार का प्रयोग करना है। चलिए, तो हम लोग सबसे पहले हम लोग बेलनाकार भाग को ही ले लेते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास बेलन की बेलन की त्रिज्या क्या होगी, इसे स्मॉल are से सूचित करते हैं, तो व्यास का आधा यानी तीन बट्टा दो सेंटीमीटर। व्यास आपका टोटल तीन है तो तीन बट्टा दो यानी कि वन पॉइंट फाइव भी लिख सकते हैं, वन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर हो जाएगी। और बेलन की ऊंचाई दी हुई है, बेलन की ऊंचाई दी हुई है, तो बेलन की ऊंचाई कितनी है, तो ऊंचाई इसके पास यहाँ पर कितनी हो जाएगी, तो देखो संपूर्ण ऊंचाई 26 है और ये छः शंक्वाकार भाग की है, तो इसमें से घटा देंगे तो पता चल जाएगा। तो यहाँ पे इसे हम लोग एक काम करते हैं, इसे कैपिटल एच से शुरू करते हैं, स्मॉल एच भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, स्मॉल एच ही रहने दो, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए इसके बाद देखिए, या कैपिटल एच भी कर सकते हो, जो आपके नाम आपके ऊपर है। चलिए तो क्या हो जाएगा, 26 सेंटीमीटर में से मैं घटा दूंगा शंक्वाकार भाग वाला, तो कितना आ जाएगा आपका, 20 सेंटीमीटर बेलन की ऊंचाई आ जाएगी। ठीक है, तो हम लोग देख रहे हैं कि बेलनाकार भाग पर पीला रंग किया जाना है। ठीक है, तो हम लोग लिखेंगे यहाँ पर कि बेलनाकार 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 भाग का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, तो हम लोग लिखेंगे यहाँ पे यहाँ पे देखिए बेल बेलनाकार भाग का क्षेत्रफल, तो ये बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल टू पाई आर और एच, यहाँ कैपिटल एच हम लोग माने हैं, और प्लस में यहाँ पे देखो नीचे वाला तला तली भी तो हम लोग कैसा ही रखेंगे, ये भी पीले रंग से रंगेंगे, ये वाला इसका वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल और ये नीचे वाला तली, ऊपर वाले तली से मतलब नहीं है क्योंकि वो तो शंक्वाकार भाग में चिपका हुआ है तो उसको तो रंगेंगे नहीं, वो तो उसके साथ चिपका हुआ है तो वो तो क्षेत्र भूल ही जाओ, ठीक है। तो यहाँ प्लस में नीचे वाले के लिए पाई आर स्क्वायर, त्रिज्या हमने आर ली है स्मॉल are, इसलिए पाई आर स्क्वायर। तो दो गुना में थ्री पॉइंट वन फोर, तीन दशमलव एक चार, पाई का वैल्यू तीन दशमलव एक चार रखना है, और आर का मान कितना है, तो आर का मान है वन पॉइंट फाइव और एच कितना है यहाँ पर ट्वेंटी, ठीक है, सेंटीमीटर स्क्वायर, और प्लस में यहाँ पे पाई आर स्क्वायर के लिए थ्री पॉइंट वन फोर गुना में वन पॉइंट फाइव और गुना में वन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर स्क्वायर। चलिए इन सबको गुना करेंगे तो यहाँ से आ जाएगा एक सौ अट्ठासी दशमलव चार सेंटीमीटर स्क्वायर, और इन सबको गुना करोगे तो आ जाएगा seven point zero six five centimetre square, ठीक है। दोनों को जोड़ देते हैं तो यहाँ से कितना आ जाएगा one nine five point four six five centimetre square. तो इतना बेलनाकार भाग को हम लोग पीले रंग से रंगेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे पीले रंग का ये क्षेत्रफल हो जाएगा, पीले रंग द्वारा रॉकेट को जिस भाग जो रंगा जा रहा है, जो भाग रंगा जा रहा है रॉकेट का, उसका ये क्षेत्रफल आ जाएगा, यानी कि बेलनाकार भाग का क्षेत्रफल हो जाएगा। तो हम लोग इसको ऐसे भी लिख सकते थे, बेलनाकार भाग के क्षेत्रफल को ऐसे भी लिख सकते थे कि पीले रंग पीले रंग द्वारा रॉकेट रॉकेट का रंगे जाने वाले जाने वाले भाग का क्षेत्रफल, ये हो गया 195.465 सेंटीमीटर स्क्वायर। अच्छा, पीला हो गया। अब दूसरा कौन सा रंग से रंगा जा रहा है, शंक्वाकार भाग को नारंगी रंग से रंगा जा रहा है। तो अब देखिए इसके बाद मैं फिगर को नीचे ले लेता हूँ। चलिए देखिए अब अब हम लोग इस शंक्वाकार भाग में आते हैं, इसके बारे में बात करेंगे, जिसे हम लोग किस रंग से रंगने हैं, हमें इसे शंक्वाकार भाग को नारंगी रंग से रंगना है, ठीक है। अब देखिए इसके बाद हम लोग यहाँ पे शंक्वाकार भाग की बात करेंगे तो देखिए इसकी यहाँ देखिए, यहाँ पे समझिए, ये इसका वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल को लेना होगा और नीचे वाला तली जो होगा ना, देखने में आपको ऐसा दिखेगा, यानी कि ये तो ये वाला भाग तो चिपका हुआ है इस बेलनाकार भाग से, इसको रंग नहीं रंगना होगा, हमें इसको रंगना होगा, इसको रंगना होगा नारंगी रंग से, और इसके वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल को देख लो यहाँ पर, ये तो इसके साथ सटा हुआ है, इसके यहाँ जो चारों तरफ क्षेत्र बचेगा नीचे से ये ही ना बचेगा, इसी को हमें रंगना होगा। तो हम लोग देख लीजिए आंतरिक त्रिज्या यहाँ पे 1.5 लेंगे और बाहरी त्रिज्या जो है 2.5 लेंगे, ठीक है। मैं लिखूंगा शंक्वाकार या शंकु की त्रिज्या जो होगी वो मैं कैपिटल आर से सूचित करूंगा और वो हो जाएगा पाँच बट्टा दो सेंटीमीटर, यानी कि टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। समझ गए। चलिए, और शंकु की तिर्यक ऊंचाई चाहिए, शंकु की तिर्यक ऊंचाई भी हमें चाहिए। तिर्यक ऊंचाई कैसे निकलेगी, तो तिर्यक ऊंचाई यानी एल का मान निकालना है, तो रूट अंडर एच का स्क्वायर यानी कि छः का स्क्वायर और प्लस में दो दशमलव पाँच का स्क्वायर। ठीक है, यहाँ दिख रहा है ना आपको, चलिए कोई दिक्कत नहीं, आप समझ जाना। छः का स्क्वायर छत्तीस और दो दशमलव पाँच का स्क्वायर हो जाएगा कितना, सिक्स पॉइंट टू फाइव। तो यहाँ पे जोड़ देते हैं तो यहाँ पर कितना हो जाएगा आपका, इन दोनों को जोड़ेंगे तो बयालीस दशमलव दो पाँच और बयालीस दशमलव दो पाँच का रूट निकाल लो। ठीक है, बयालीस दशमलव दो पाँच का रूट निकाल लो वर्गमूल, तो क्या हो जाएगा आपका, कितना आ जाएगा, तो ये सिक्स पॉइंट फाइव आएगा। तो तिर्यक ऊंचाई जो होगी सिक्स पॉइंट फाइव सेंटीमीटर हो जाएगी। अब देखिए हम लोग लिखेंगे कि नारंगी, नारंगी रंग द्वारा, नारंगी रंग द्वारा रॉकेट का रंगे जाने वाले, रॉकेट का रंगे जाने वाले, रंगे जाने वाले भाग का क्षेत्रफल, तो क्या हो जाएगा, तो शंकु का, ये जो शंकु है इसका वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल पाई, यहाँ त्रिज्या हम लोग कैपिटल आर से सूचित किए हैं और तिर्यक ऊंचाई एल, और प्लस में यहाँ पर ये जो नीचे जो देख रहे हैं ये आपका वलय जैसा जो बन रहा है पाई बड़ा आर का स्क्वायर और माइनस छोटा आर का स्क्वायर। समझ गए ना। तो पाई की जगह तीन दशमलव एक चार, कैपिटल आर का मान है दो दशमलव पाँच और एल का मान है छः दशमलव पाँच सेंटीमीटर स्क्वायर। फिर आगे देखिए यहाँ पर पाई के जगह पे यहाँ तीन दशमलव एक चार और गुना में आपका बड़ा आर का स्क्वायर यानी कि टू पॉइंट फाइव का स्क्वायर माइनस वन पॉइंट फाइव छोटा आर जो है इसका स्क्वायर। चलिए अब यहाँ पर हम लोग आगे इसे सॉल्व करते हैं। तो ध्यान से देखिए आपको गुना करना होगा सिंपली। तो यहाँ पे गुना करो आप, तीन दशमलव एक चार है, गुना करोगे आप दो दशमलव पाँच से और फिर गुना कर देंगे हम लोग किसके साथ, छः दशमलव पाँच के साथ। तो आपका यहाँ से आ जाएगा आपका fifty one point zero two five centimetre square और प्लस तीन दशमलव एक चार ब्रैकेट में यहाँ देखो कितना हो जाएगा सिक्स पॉइंट टू फाइव और माइनस यहाँ टू पॉइंट टू फाइव, यही ना हो जाएगा आपका। चलिए आगे सॉल्व करते हैं। यहाँ सेंटीमीटर स्क्वायर यहाँ भी लगा दो, समझे ना? तो इक्यावन दशमलव जीरो दो पाँच सेंटीमीटर स्क्वायर और प्लस में तीन दशमलव एक चार और यहाँ गुना में घट के आपका चार आ जाएगा सेंटीमीटर स्क्वायर। चलिए आगे सॉल्व करते हैं। इक्यावन दशमलव जीरो दो पाँच सेंटीमीटर स्क्वायर और प्लस में तीन दशमलव एक चार में आप चार से गुना कर दोगे तो यहाँ आ जाएगा बारह दशमलव पाँच छः सेंटीमीटर स्क्वायर। अब इसमें हम लोग जोड़ देंगे किसको, इसी को इक्यावन दशमलव जीरो दो पाँच को इसमें जोड़ देते हैं तो क्या आ जाएगा यहाँ से, तो जोड़ोगे तो आ जाएगा यहाँ पर sixty three point five eight five centimetre square, ये आपका आंसर हो जाएगा। समझ गए? तो ये आपके नारंगी वाले भाग का क्षेत्रफल आ गया। तो अब हम लोग इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में आए क्वेश्चन को देखेंगे। आपको हमारे तीन चैनलों को सब्सक्राइब करना होगा। पहला है path finder classes Chhapra, path finder classes Chhapra. दूसरा है आपके पास Bharati Bhawan Ravikant sir, Bharati Bhawan Ravikant sir, Ravikant sir. और तीसरा चैनल है रविकांत सर के नाम से। तीनों चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और इससे रिलेटेड वीडियो के लिए सीधे डिस्क्रिप्शन में जाएंगे और इससे रिलेटेड नोट्स के लिए गूगल पे जाकर सर्च करेंगे W W W dot Ravikant sir dot in और यहाँ पर जाकर आप सभी क्लासेस के नोट्स और उनके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं। इंस्टाग्राम और फेसबुक पे जाके पाथ फाइंडर क्लासेस Chapra को लाइक एंड फॉलो करना नहीं भूलेंगे।